हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने फ़ोन में जो है हम अपने फ़ोन में रिकॉर्ड system sound को कैसे ऑन कर सकते हैं और उसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पास यहाँ है oppo का फ़ोन है, oppo a31। आप देख सकते हैं इस तरीके का आइकन आपको दिख जाएगा। तो आपको ऊपर स्क्रॉल करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से अलग-अलग आइकन देखने को मिल जाएंगे, आप देख रहे हैं। तो आपको यहाँ जाना होगा सबसे पहले setting के आइकन पे। setting के आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है इस तरीके का आइकन दिख जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे और ऑप्शन दिख जाएंगे। तो आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जाना होगा, आपको एडिशनल setting पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे, एडिशनल setting पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का आइकन दिख जाएगा, आप देख सकते हैं। आपको यहाँ जाना है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पे, यहाँ क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का आइकन दिख जाएगा, आप देख सकते हैं। यहाँ रिकॉर्ड system sound आपके फ़ोन में पहले से ऑन है। अगर आपके फ़ोन में रिकॉर्ड system sound बंद है तो आप इस तरीके से सबसे पहले उसे चालू करेंगे यानी ऑन करेंगे। उसके बाद इसे हम कैसे यूज़ कर सकते हैं मैं आपको वो बता देती हूँ। तो यानी कि जब भी अब हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग करेंगे, जो भी साउंड आपके फ़ोन के अंदर चल रही है, यानी अगर आपके फ़ोन में कोई भी गाना वगैरह चल रहा है, कुछ भी चल रहा है, तो वो गाना रिकॉर्ड होगा। यानी इस तरीके से जो भी साउंड फ़ोन के अंदर चल रही है वो रिकॉर्ड होगी। इस तरीके से आप system sound को ऑन कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं।